भायू और भेनों, भारत का टीका करन अभियान बहुत ही मानविय और महत्वपूर सिध्धानतों पर आधारित है। जिसे सबसे ज़्यादा जरूरी है, उसे सबसे पहले कोरोना का टीका लगेगा। मेडिकल, पेरा मेडिकल स्टाप है, वो करोना की वैक्सिन के सबसे पहले हकदार है। चाहे वो सरकारी अस्पताल में हो या फिर प्रावेट में, सभी को ये वैक्सिन प्राफिकता पर लगेगी। इसके बाद उन लोगों को टीका लगाया जाएगा, जिन पर जरूरी सेवाओं और देश की रक्षा या कानूर ववस्ता की जिम्मेदारी है। जैसे हमारे सुरक्षा बल हो गए, पुलीस कर्मी हो गए, फायर ब्रिगेड के लोग हो गए, सफाई कर्मचारी हो गए, इन सभी को ये वैक्सिन प्राफिकता पर लगेगी। और मैंने जैसा पहले भी कहा है, इनकी संख्या करीब करीब तीन करोड होती है, इन सभी के वैक्सिनेशन का खर्च भारत सरकार द्वारा उठाया जाएगा। साथियों, इस टीका करण अभ्यान की पुक्ता तैयारियों के लिए राज्य सरकारों के सहयोग से देश के कोने कोने में ट्रायल्स किये गए हैं, ड्राय रंस हुए हैं, विशेस तोर पर बनाए गए कोविन डिजिटल प्लेटफॉर्म में, टीका करण के लिए रेजिस्ट्रेशन से लेकर ट्रेकिंग तक की व्यवस्ता है। आपको पहला टीका लगने के बाद दूसरी डोज कब लगेगी, इसकी जानकरी भी आपके फोन पर दी जाएगी। और मैं सभी देशवासियों को ये बात फिर याद दिलाना चाहता हूँ कि कोरोना वैक्सिन की दो डोज लगनी बहुत जरूरी है। एक डोज ले लिया और फिर भूल गए ऐस्या गलती मत करना। और जैसा एक्सपर्स कह रहे हैं, पहली और दूसरी डोज के बीच लगभग एक महिने का अंतराल भी रखा जाएगा। आपको ये भी याद रखना है कि दूसरी डोज लगाने के दो हपते बाद ही आपके शरीर में कोरोना के विरूद जरूरी शक्ति विक्सित हो पाएगी। इसलिए टीका लगते ही आप असावधानी बरतने लगें, मास निकाल कर रख दें, दोगज की दूरी भूल जाएं, ये सब मत करिएगा। मैं प्रासना करता हूँ, मत करिएगा। और मैं आपको एक और चीज बहुत आगरत से कहना चाहता हूँ, जिस तरह धैरिये के साथ आपने कोरोना का मुकामला किया, वैसे ही धैरिया अब वैक्सिनेशन के समय भी दिखाना है।